दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो एक क्लैरियन का होम थिएटर के ऊपर है। तो दोस्तों ये फोर इन वन एक होम थिएटर है। तो इसका प्रॉब्लम है दोस्तों, इसके अंदर जो एस एम पी एस बोर्ड है दोस्तों पावर सप्लाई के लिए, वो S M P S board ही इसमें बार बार ख़राब हो रहा है। इसमें जो आउटपुट का जो वोल्टेज है वहीं पे दो फास्ट फास्ट की डायोड लगा रहता है, वो बार बार शॉर्ट हो रहा है। और ये देखिए ये इसका ऑडियो आईसी है, ये देखिए जो स्पीकर बजता है, दोनों ऑडियो आईसी लगा हुआ है। तो यहीं पे देखिए वो फास्ट की डायोड रहता है, दोनों डायोड बार बार शॉर्ट हो रहा है। तो मेरे दुकान में घंटा दो घंटा चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, कस्टमर के घर में लेने से ही तुरंत ही ख़राब हो जाता है। तो ये दोस्तों ये है फास्ट की डायोड जो कि इसमें लगा हुआ है, बार बार शॉर्ट हो रहा है। तो इसका बहुत सारा कारण हो सकता है। एक तो इसका जो होम थिएटर के पिछले हिस्से में लिखा हुआ है कंपनी का, 220 वोल्ट से 230 वोल्ट के अंदर ये चलेगा, उससे कम होगा तो ख़राब हो सकता है, उससे ज़्यादा होगा तो ख़राब हो सकता है। तो कस्टमर के वहाँ पे वोल्टेज का प्रॉब्लम हो सकता है। और एक प्रॉब्लम है दोस्तों, ये जो स्पीकर है, चारों स्पीकर है, तो चारों स्पीकर हम एक स्पीकर को खोल लेते हैं। इसके पिछले हिस्से में देखिए कंपनी ने कुछ भी लिखा नहीं है, ये कितना वाट का है, कितना ओम्स का है, कुछ भी लिखा नहीं है। लेकिन होम थिएटर के पिछले हिस्से में फोर ओम्स लिखा हुआ है। तो ज़्यादातर जो स्पीकर होता है दोस्तों फोर ओम्स का ही होता है, एट ओम्स का आ, बहुत ही कम पहले चलता था। तो अभी इसका जो ओम्स हम नापेंगे उसमें भी आपको अंतर दिखेगा बहुत। तो इसमें जो है ये नाप लेते हैं हम, इसमें देखिए टेन ओम्स दिखा रहा है, मतलब एट ओम्स भी नहीं टेन ओम्स दिखा रहा है, लेकिन ये होम थिएटर का जो है फोर ओम्स कंपनी का लिखा हुआ है। तो बाकी और एक स्पीकर हम चेक कर लेंगे, तो उसमें थोड़ा ज़्यादा भी दिखा रहा है। देखिए इसमें बारह ओम्स के करीब दिखा रहा है। तो ये देखिए, तो इनमें इनमें भी प्रॉब्लम है, क्योंकि चारों स्पीकर चलाना चाहिए तो उसमें दो स्पीकर का ओम्स ही चारों स्पीकर के बराबर हो जाता है। तो ज़्यादा लोड आने से तो ये डायोड ख़राब हो सकता है, इसीलिए शॉर्ट हो, हो सकता है दोस्तों, क्योंकि ये जो आउटपुट का, का जितना करंट चाहिए उतना नहीं मिल रहा है। और इसका जो स्विचिंग होता है दोस्तों, फीडबैक का जो सेक्शन है उसमें भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैंने ये देखिए दूसरा एस एम पी एस से फास्ट की डायोड उठा के इसमें लगाया, तो एक बार चेक करके देखेंगे। तो इसमें फीडबैक सही से नहीं मिलने से भी शॉर्ट हो सकता है ये डायोड। तो आप एक एक बार चेंज करके आप देख सकते हो, अगर नहीं चलता है तो उसमें आपको दूसरा प्रोसेस बनाना पड़ेगा। तो दूसरा पावर सप्लाई हम इसमें बनाएंगे, बना के चलाएंगे। ये देखिए लाइन तो इसमें आ गया है, लेकिन ये चलेगा, लेकिन मेरे यहाँ पे ही चल रहा है क्योंकि यहीं पे वोल्टेज सही है। कस्टमर के घर में लेने से एक मिनट भी नहीं चलता है, तुरंत ही ख़राब हो जाता है। तीन बार इसको हमने रिपेयर किया, तीन बार ही ख़राब हो गया। उसके बाद इसके साथ हमने जो किया, वीडियो को आगे तक देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा। तो ये देखिए मैं फिर से यहीं पे लाइन दे रहा हूँ। अभी ये देखिए ऑटोमेटिक ये बंद हो रहा है दोस्तों, बंद होके मतलब रीस्टार्ट हो रहा है। तो इसमें जो नंबर रहता है एस एस फाइव डी शायद ऐसा कुछ या एट ऐसा कुछ आ, लिखा रहता है इसका डायोड में, तो वो फास्ट की डायोड। तो हमने क्या किया है, इसका जो एस एम पी एस है दोस्तों उसको ही हमने काट आउट कर दिया। हम अभी इसको Transformer से चलाएंगे। तो इसको Transformer से चलाने के लिए तीन एम्पियर का दो डायोड चाहिए दोस्तों। ये देखिए ये आउटपुट का आ, जो सेक्शन है दोस्तों, यहीं पे दो कंडेंसर मिलेगा जो कि पैरेलल में लगा हुआ है। उसमें 25 वोल्ट 3300 माइक्रोफैराड का कंडेंसर है, दो दो पैरेलल में होता है। दूसरा जो होम थिएटर रहता है दोस्तों उसमें सीरीज में रहता है, उसमें बीस तीस जो आईसी रहता है वो लगता है। तो इसमें एसएमडी पैकेज में आईसी लगा हुआ है जो कि नॉर्मल जो ब्लूटूथ बॉक्स में रहता है वैसा ही। तो इसमें हम देखिए दो कंडेंसर लगा हुआ है, तो दोनों कंडेंसर का पॉजिटिव जो लेग है उसमें हम एक एक करके डायोड का पॉजिटिव जो भाग है, जो साइड है, उसको हम सोल्ड करेंगे। ये देखिए, और नेगेटिव साइड को हम छोड़ देंगे, उसमें आप डायोड यूज़ भी कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। तो ये देखिए हमने दो जो है तीन एम्पियर का डायोड लगा दिया है। अब इसमें Transformer को लगाएंगे तो हम दोस्तों पीके का Transformer यूज़ करते हैं, एक कॉपर का बना हुआ है, कॉपर का Transformer अच्छा होता है। इसमें टू एम्पियर बारह जीरो बारह। तो दोस्तों टू एम्पियर से अगर आप इसको रिपेयर करते हो तो दो ही इसमें स्पीकर लगा सकोगे, उससे ज़्यादा लगाओगे तो इसका जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों वो आपको लो बैटरी शो करेगा, वो बार-बार आपको बोलेगा कि लो बैटरी प्लीज़ चार्ज, तो ऐसा कुछ वो बोलेगा।
क्योंकि एम्पियर थोड़ा कम हो जाता है। तो आप इसमें तीन एम्पियर का यूज़ करते हो तो चारों बॉक्स को आसानी से चला सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अभी तीन एम्पियर का Transformer हमारे पास नहीं है, हम दो एम्पियर का Transformer लगा के दोनों बॉक्स को चलाएंगे, क्योंकि इस बॉक्स का भी जो स्पीकर है उसका भी ओम्स थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए हम दो ही स्पीकर इसमें लगाएंगे, मतलब चारों स्पीकर के बराबर, क्योंकि चार ओम्स, फोर ओम्स करके एक एक स्पीकर में ओम्स रहता है, वही पे एक एक स्पीकर में टेन ओम्स, बारह ओम्स इतना करके ओम्स है दोस्तों। तो इसीलिए हम इसमें दो ही स्पीकर हम चलाएंगे टू एम्पियर से। अगर आप तीन एम्पियर लगा देते हो तो आसानी से आप चार बॉक्स को चला सकते हो। तो ये देखिए हमने लगा दिया है। अब सीरीज में इसको जो है कनेक्शन देंगे पहले, उसके बाद हम मेन का कनेक्शन देंगे। तो Transformer में हम एसी वायर का डायरेक्ट कनेक्शन किया है, बाद में हम बोर्ड से कर देंगे। तो ये देखिए हम देख लेते हैं एक बार। ये देखिए ये जो है इसमें अभी लाइन चलाया है, अभी सॉन्ग भी इसमें प्ले हो रहा है, सॉन्ग का साउंड हम सुना नहीं सकते, कॉपीराइट क्लेम मिल सकता है। तो ये देखिए हमारा म्यूज़िक का जो लाइटिंग बार है वो अप डाउन कर रहा है, मतलब म्यूज़िक इसमें चल रहा है। तो आपके पास अगर SMPS वाला होम थिएटर आ जाता है और वो SMPS बार बार ख़राब हो जाता है या वो मिलता नहीं है क्योंकि ये एक साथ बना हुआ है, तो उसको आप मॉडिफाई करके Transformer से चला सकते हो दोस्तों। इसमें बारह जीरो बारह का Transformer लगा है हमने। आप इसमें जहाँ पे कंडेंसर सीरीज में रहता है वहीं पे आप बारह जीरो बारह यूज़ कर सकते हो। और इसमें क्योंकि पैरेलल में लगा हुआ है, फिर भी हमने दो डायोड डायोड के मदद से इसमें हम जो है बारह जीरो बारह का Transformer लगाया है। इसमें आप जीरो बारह का Transformer भी लगा सकते हो। ये देखिए ये दोनों कंडेंसर ही जो है पैरेलल में लगा हुआ है। आप इसमें देखिए चारों बॉक्स का हम कनेक्शन देंगे तो इसमें चारों बॉक्स बजेगा, लेकिन इसमें एक जो है साउंड हो रहा है जो कि बोल रहा है कि लो बैटरी प्लीज़ चार्ज, क्योंकि इसके अंदर सॉफ्टवेयर जो डाला हुआ है वो लो वोल्टेज में करंट में सही से चल नहीं सकता, उसमें वो जो है सिग्नल देता है।
Battery very low.
लेकिन दोनों बॉक्स को आप चला सकते हो, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
Please charging.
दो को हम खोल देते तो दो वाला जो है वो सही से चलेगा।
और इसमें आप तीन एम्पियर का Transformer लगाओगे तो चारों स्पीकर को आसानी से चला सकते हो। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों मेरा चैनल का playlist में जाके आप ढेर सारा वीडियो है वो देख सकते हो, उसका लाभ उठा सकते हो। तो दोस्तों एक बार हम वोल्टेज इसको नाप के दिखा देते, रनिंग है अभी होम थिएटर हमारा। तो ये पे देखिए आठ वोल्ट के करीब कभी दिखा रहा है, कभी छः वोल्ट दिखा रहा है, मतलब इसका आ, जो है वोल्टेज भी ड्रॉप हो गया आ, क्योंकि इसमें स्पीकर चल रहा है, होम थिएटर अभी चल रहा है। तो इसमें टू एम्पियर लगा हुआ है, इसीलिए वोल्टेज आपको थोड़ा कम दिख रहा है। इसमें तीन एम्पियर लगाने से ये जो है वोल्टेज जो है सही दिखेगा। और ये देखिए ये एसी का जो SMPS का सेक्शन है पावर सप्लाई, इसका कनेक्शन हमने काट दिया है, इसका फॉइल काट दिया है। आप एसी कॉर्ड का कनेक्शन इस स्विच से लेके आप Transformer में लगा सकते हो और इसको कट आउट कर देना पड़ेगा, फिर जाके हमारा जो है होम थिएटर सही से चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो okay, thank you watching my video.